नमस्कार दोस्तों एक बार फिर से मेरी चैनल हुद अबल पर आपका स्वागत करता हूँ आज हम बात करेंगे सच्चे सुख की जी हाँ दोस्तों सच्चा सुख आपको कैसे पाना है इस वीडियो में कहानी के माध्यम से पूरा समझेंगे तो सच्चा सुख पाना है तो यह एंड तक जरूर देखना और आप मेरे यूटूब पे नए आये हो तो नीचे का लाल बटन दबाके सब्सक्राइब जरूर करें और उसके बाजू का जो बैल का आइकोन है उसे भी प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली हर वीडियो की अपडेट आपको मिले सबसे पहले और सच्चे सुख की क्या वाके में इस दुनिया में इस जिंद्गी में सच्चा सुख होता है चाहे वो आम इंसान हो या कोई बड़ा आदमी हो चाहे वो पॉलिटीशन हो या कोई फिल्म स्टार हो हर एक को चाहिए सच्चा सुख सभी लोगों सच्चे सुख की अपेक्षा हो उसमें बात करने वाले है एक कहानी के माध्यम से जी हाँ दोस्तों एक बड़े सहर की बात मैं आज आपके सामने रखूँगा और आप भी मान जाएगे कि सच्छा सुख मिलता है कहानी को एंट तक जरूर देखेगा एक बड़े सहर की बात हो रही है उसमें एक जगह पे क्रिबन पच्चास लोगों ने वहां पर पाटीजिपट किया है वक्ता ने अपना वक्तव्या सुरू किया है वक्तव्या बहुत ही इंट्रेस्टिंग होने लगा है सब लोग एक निगा से उस वक्तव्या को सून रहे हैं और वक्तव्य में चाहें खो गए हो ऐसा मैसूस ह को रहा है वहीं अचानक वक्तव्यकों रोख देता है जी अचानक वक्तव्यक को रोग देता है और वहां पर सबको एक एक गुबारा देता आखिर उस ने गुबारा क्यों दिया उस comparing वक्तव्यमे वह जानना है तो देखते रहे हैं मेरा वीडियो सभी को एक गुबारा दे दिया और उस वक्ता ने सभी को बोला सभी जो वहां पर सुनने आये थे उन्होंने बोला कि मारकर पैंच से हरे गुबारे पर अपना अपना नाम लिख दो सभी लोग उस गुबारे पर अपना अपना नाम बहुत बड़े अकसरों से लिख देते तभी वक्ता बोलता है कि सभी गुबारों को एक दूसरे रूम में ले जाए और सभी वहां पर जो उनके हेलपर होते हैं वो सभी गुबारे इकटे करके दूसरे रूम में ले जाते हैं लेकिन उसके बाद वक्ता कहता है कि सभी लोग आप उस रूम में चाहिए और मैं आपको पांच मिनिट का टाइम देता हूँ सिर्फ पांच मिनिट जी हाँ दोस्ता आपने ठीक सुना उस वक्ता ने सबको पांच मिनिट दिया और बोला कि अपने अपने नाम वाले गुबबारे वहां से ले कर यहां प प्रयास करते हैं और दूनते ही दूनते लेकिन बहुत से अईसे लोग होते हैं जो आपस में बीड़ जाते हैं क्योंकि समय बहुत कम है जी हां दोस्तों समय की पाबंदी है सिर्फ 5 मिनीट में अपने नाम वाल लेके वापस वह में रहा होता था लेकिन क्या सब लोग दून पाए नहीं सिर्फ उसमें से तीन लोग वह अपने नाम वाला गुब्बारा डून के वापस आ गए और एक बार फिर से वक्ता ने कहा कि इस बार आप वही रूम में जाओगे और जो भी गुब्बारा आपके जिसका भी नाम वाला गुब्बारा आपके हाथ में मिले वह ले वक्ता एक बार फिर से वही रूम में गए दोस्तों जी हां दोस्तों वही रूम में गुब्बारा ने ले गए इस बार पांच मिनिट भी नहीं हुए थे पांच मिनिट से कम समय में सभी ने गुब्बारा भी ले लिया और जिसका गुब्बारा जिसके पास था उसको दे दिया पांच मिनिट से भी कम समय में इस पार ये प्रक्रिया पूर्ण हो गए तो वक्ता ने उन्हों ने कहा कि सच्चा सुख भी यही है अगर आप सच्चे सुख की सोध में हो तो पहले दूसरों को सुखी करना सीख है जी हाँ दोस्तों आप इधर उदर बटकते हैं सच्चे सुख के लिए अफ़रा तफरी करते हैं लेकिन आप दूसरों के बारों में सोचोगे तो वक्त नहीं लगेगा सच्चे सुख की प्राप्ति में अगर आपने गुबार का एक्जामपल जो दिया है इसमें उसे फॉलो करोगे तो अगर आप दुसरों की हमेशना मदद करोगे उसे सुखी देखना पाओगे तो आप भफ़ भब आउछ गवात हुआ हो जायेगा तो ऑप मेरे वीडियो से जुड़े रही अभी तक आपने चैनल सबस्क्राइब नहीं किया तो नीचे का लाल बटन दबा के चल्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और वीडियो पसंद आये तो नीचे का लाइक का बटन भी प्रेस कर दीजिएगा और आपको यह सुख बरी कहानी कैसी लगी नीचे कमेंट में जरूर लिखेगा जी हाँ दोस्तों कमेंट लिखना जरूर यह ताकि मुझे भी मालूम पड़े कि आपको वीडियो पसंद आ रहे है या नहीं और वीडियो पसंद आये तो अपने दोस्तों के साथ शेर करना ना भूलियागा क्योंकि आपके शेर में बहुत ताकत होती है आप जब कुछ शेर करते हो त तो मैं जरूर इस वीडियो को देखूंगा क्या पता किसी को इस वीडियो के मादियां से सच्चा सुप मिल गाए तो मिलते हैं अगले ही ऐसे धमाकेदार वीडियो में तब तक के लिए जुड़े रहे है मेरे साथ नमस्कार जैहिन हूं दवल झाल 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 झाल